हेलो गाइस, मैं हूँ रेखा, आप देख रहे हैं Rekha creation channel. Guys, आज की वीडियो में मैं एक छोटी सी सिलाई टिप्स लेकर आई हूँ। टिप्स छोटी सी है पर आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल है। जो लोग दो एक साल से सिलाई सीख के काम कर रहे हैं या फिर सीख रहे हैं, उनके लिए तो ये रामबाण की तरह काम करेगी, बहुत ही यूजफुल उनके लिए रहेगी। जिस काम को आप लोग करने के लिए आधा घंटा पौन घंटा अपना कीमती टाइम बर्बाद कर देते हो, इस वीडियो को देखने के बाद उस टिप्स के द्वारा आप लोग उस काम को दो मिनट में और पूरी फिनिशिंग के साथ करके पूरा कर लोगे। ये मैं अपनी पूरी गारंटी के साथ बोल रही हूँ, बस आप लोग एक बार वीडियो को फुल वॉच करें।
गाइज, आप लोगों के अगर पाइपिंग वाली बाजू इस प्रकार से पाइपिंग लगी हुई है किनारे पे, देखिए ये बॉर्डर ऐसा है कि इस बॉर्डर को हम खोल के निकाल नहीं सकते, इस कपड़े में ही बना है। तो इसके किनारे पे पाइपिंग लगी है, तो हम यहाँ पे अस्तर को कैसे अटैच करेंगे। जिनको नहीं आती ये ट्रिक वो लोग तुरपाई करके अस्तर को फोल्ड करके तुरपाई करते, तो उसमें आपका आधा घंटा घंटा जाना ही जाना है दोनों बाजू में। तो देखिए इस प्रकार से हम बाजू को रखेंगे उल्टी साइड, ये सीधी साइड हम नीचे रखेंगे बाजू को, अस्तर को हम राइट साइड में रखेंगे, मतलब उसके अपोजिट साइड में रखेंगे। राइट साइड हमने, सॉरी लेफ्ट साइड हमने बाजू को, कपड़े को रख मेन फैब्रिक वो भी उल्टा करके, उसके ऊपर से हम राइट साइड से अस्तर को इस प्रकार से हाफ इंच चढ़ाते हुए उसके ऊपर, और पाइपिंग पे सिलाई ना आए, पाइपिंग को हम एक पैर का मार्जिन छोड़ेंगे राइट साइड से, तो पाइपिंग पे सिलाई हमारी नहीं आएगी। और पाइपिंग के नीचे हम बराबर में एक मतलब सीधी सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ये दो मिनट भी नहीं लगेगा इसमें, एक बाजू कंप्लीट करने में आपको एक मिनट डेढ़ मिनट की टाइम बर्बाद होगी बस। इसको हम कंप्लीट कर लेंगे, बस इस बात का ध्यान रहे कि पाइपिंग हमारी स्टिचिंग ना आए। देखिए ये हमारी सिलाई पूरी हो गई। पलटाने के बाद देखिए किस प्रकार से अच्छी तरह से फिनिशिंग आ गई। उल्टा करके मैं दिखाती हूँ सीधी साइड से, देखिए पाइपिंग उभरी हुई अच्छी थी, फिनिशिंग के साथ एकदम कंप्लीट हो चुकी है। तो गाइज इस प्रकार से आप लोग इस ट्रिक को ज़रूर यूज करें, बहुत ही यूजफुल ट्रिक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। इस चैनल पे डेली ऐसी यूजफुल वीडियो अपलोड होती रहती हैं। तो गाइज़ इस चैनल को फॉलो करें और यूजफुल वीडियो देखते रहें। तो इस प्रकार से हम चारों साइड से अब इसको हम अस्तर को अटैच कर लेंगे। आप सिलाई से भी कर सकते हो या फिर ऑल पिन टक करके भी कर सकते हो, लेकिन बिगनर्स के लिए सिलाई ही अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो आप लोग इस प्रकार से चारों साइड से सिलाई लगा लें। तो guys video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में करके कमेंट ज़रूर बताना आप लोग।
तो मैंने देखिए ये चारों साइड से इस पर सिलाई अटैच कर ली। अब मैं एक बार फिर से आप लोगों को दिखा रही हूँ कि
तो गाइज़ देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ये अस्तर अटैच हो चुका है। आप लोग इस प्रकार से बहुत ही ईजिली अस्तर को लगा सकते हो। देखिए कितनी फिनिशिंग है, दोनों साइड से है, ऊपर से भी और उल्टी साइड से भी। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ दूसरी बाजू का, जिनको मतलब कहीं भी कंफ्यूजन हो उसको दूर कर रही हूँ। देखिए ये उल्टी साइड मैंने रखा, ये बाजू उल्टी है, सीधी साइड नीची साइड है। और अस्तर को अपोजिट साइड से हम इस प्रकार हाफ इंच से एक पैर का मार्जिन रखते हुए ऊपर चढ़ा के ऐसे इस प्रकार से रखेंगे और इस पर हम सिलाई लगा लेंगे फिर से। तो सिलाई लगाने में हमको बहुत मामूली सा एक मिनट डेढ़ मिनट की टाइम लगती है, छोटी सी सिलाई होती है। आप इसको बाजू पे या फिर बैक पीछे वाले पार्ट पे आता है ऐसा बॉर्डर तो आप वहाँ भी यूज कर सकते हो। कहीं भी आपको इस प्रकार से लगाना हो तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ये बाजू अटैच हो चुकी है अस्तर में। guys video कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोग कमेंट करोगे तभी हमको पता चलेगा कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी से आप लोग संतुष्ट हो या नहीं। फिर हमारी वीडियो में क्या कमी है हम उसको पूरा करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हम इसको, जो कपड़ा हमारा ऊपर से ज़्यादा निकला हुआ है मेन कपड़ा, उसको हम छांट लेंगे, अस्तर के बराबर कर लेंगे। तो ये हमारी बाजू एकदम कंप्लीट हो चुकी है दोनों। गाइज मेरे चैनल पे डेली ऐसी सिलाई से रिलेटेड वीडियो अपलोड होती रहती है। आप लोग मेरे चैनल पे एक बार विजिट करके देखें, आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। और मैं मतलब पूरी उम्मीद के साथ कहती हूँ आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मैं यूजफुल वीडियो रोज़ देने की कोशिश करती हूँ। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखनी है आप लोगों को। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ लग रहा है। इतनी फिनिशिंग आप हाथ से भी नहीं कर पाते हो, जो तुरपाई करके लगाते हैं उनमें भी इतनी फिनिशिंग नहीं आती है। तो गाइज ये छोटी सी ट्रिक थी, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाना, आप लोगों का एक लाइक हमको मोटिवेट करता है। और अगर चैनल पे नए हो, चैनल पे को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलता रहे।
गाइज़ मैं अपने वीडियो में अपना हंड्रेड परसेंट देने का कोशिश करती हूँ, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी, ताकि हमको भी पता चले। और अब हम फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। Thank you for watching my video.